नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का YOHELP न्यूज़ में। और इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि किसानों का कर्ज हुआ है माफ़। सरकार ने किसानों का कर्ज जो है वो माफ़ किया है। अगर आपने पिछले दो वर्षों में, वर्ष 2018 या फिर 2019 में सरकार के किसी भी बैंक से कर्जा लिया है तो उन लोगों का कर्जा यहाँ पर माफ़ किया गया है। इस वीडियो में हम पूरी जानकारी बताने वाले हैं कि किन किन लोगों का कर्जा यहाँ पर माफ़ हुआ है। पूरी लिस्ट इस वीडियो में हम देखेंगे। साथ ही साथ हम आपको ये भी बताएंगे कि अगर आपने पिछले दो सालों में सरकार के किसी भी बैंक से कोई कर्जा लिया है तो आप सिर्फ और सिर्फ अपने आधार कार्ड के नंबर से कैसे चेक कर सकते हैं कि आपका कर्जा यहाँ पर माफ़ हुआ है कि नहीं हुआ है। इस वीडियो को आप पूरा देखिएगा ताकि ज़रूरी इन्फॉर्मेशन ना छूटे। साथ ही साथ वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि सरकार की तरफ से जब भी कोई भी नई सरकारी योजनाओं के ऐलान होते हैं तो वीडियोज़ के माध्यम से सबसे पहले आपको वो पता चल जाए फ्री में घर बैठे सबसे पहले। तो चलिए यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ कि किन किन लोगों का यहाँ पर पिछले दो सालों का कर्जा यहाँ पर सरकार की तरफ से माफ़ किया गया है। पूरी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में हम देखेंगे। तो सीधे हम चलते हैं सरकार की ऑफिशियल वेबसाइट पर। तो यहाँ पर आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं कि अपने क्षेत्र की किसान कर्ज माफी की सूचना प्राप्त करें, ठीक है। तो इस पर क्लिक करेंगे। सबसे पहले मैं आपको लिस्ट बता देता हूं कि किन किन लोगों का यहाँ पर जो है वो कर्जा माफ हुआ है। उसके बाद यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने आधार कार्ड नंबर से कैसे चेक कर सकते हैं। तो सबसे पहले हमें क्लिक करना है अपने क्षेत्र की किसान कर्ज माफी की सूचना प्राप्त करें, इस पर हम क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर आपको वर्ष सिलेक्ट करना है कि आखिर किस वर्ष में आपने कर्जा लिया है। अगर आपने 2018 में कर्जा लिया है तो 2018 सेलेक्ट करें, 2019 में अगर आपने कर्जा लिया है तो 2019 सेलेक्ट करें। जिस भी वर्ष आपने बैंक से, सरकार की किसी भी बैंक से अगर आपने कर्जा लिया है तो वो सिलेक्ट करें। देखिए मैं एग्जांपल के लिए 2019 सेलेक्ट करता हूं। उसके बाद इस खोजें पर मैं क्लिक कर देता हूं। तो इस खोजे पर मैंने क्लिक कर दिया। उसके बाद आपको अपनी डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है, डिस्ट्रिक्ट और किस बैंक से आपने कर्जा लिया। तो सबसे पहले आप कोई भी यहाँ से जिस भी डिस्ट्रिक्ट के आप रहने वाले हो वो सिलेक्ट कर लीजिए। हमने यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट सिलेक्ट किया और राइट साइड पर ये अधिक जानकारी दी गई है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इस डिस्ट्रिक्ट से इतने लगभग सत्तावन हज़ार दो सौ सत्रह लोगों को जो है कर्जा माफ़ हुआ है और ये पूरी राशि आप देख सकते हैं लगभग 222 करोड़ रुपए इतने लोगों का। इसी तरह से अलग अलग डिस्ट्रिक्ट की आप चेक कर सकते हैं। तो चलिए एक डिस्ट्रिक्ट का हम चेक करते हैं और राइट साइड पर ये अधिक जानकारी पर हम क्लिक करते हैं। उसके बाद यहाँ पर आता है डिस्ट्रिक्ट का नाम आ जाएगा और बैंक का नाम आ जाएगा कि बैंक की किस शाखा से जो है ये कर्ज वगैरह लिए गए हैं। तो मान लीजिए हम ये बेवर इसको सिलेक्ट करते हैं तो यहाँ पर तीन हज़ार एक सौ इक्यावन लोगों ने कर्जा लिया है, उनका माफ़ हुआ है। तो चलिए राइट साइड पर फिर ये अधिक जानकारी पर हम क्लिक करते हैं। तो देखिए अजमेर डिस्ट्रिक्ट की अगर हम बात करें, वहाँ पर जो ये शाखा है बीवर, उसकी जो पैक्स का नाम है यहाँ पर उस जगह पर चार सौ चौरासी लोगों ने कर्जा लिया है और उनका लगभग इतने इतनी अमाउंट जो है वो कर्जा माफ़ी का दिया गया है। तो अब डिटेल देखने के लिए हम अधिक जानकारी पर क्लिक करते हैं। तो ये हमने इसके बाद अधिक जानकारी पर क्लिक कर दिया। तो यहाँ पर उन सभी कैंडिडेट की लिस्ट आ गई जो कि अजमेर डिस्ट्रिक्ट के रहने वाले हैं और जो बैंक की शाखा हमने सेलेक्ट की उससे उन्होंने कर्जा लिया। देखिए जैसे पहले कैंडिडेट हैं अजीत सिंह, उनका लगभग बीस हज़ार एक सौ नब्बे क्लियर हुआ है, माफ़ हुआ। उसके बाद अनूप सिंह, उनका भी बीस हज़ार से जो है वो कर्जा माफ़ हुआ है। इसी तरह से किसी का सोलह हज़ार, किसी का पच्चीस हज़ार, ठीक है, किसी का तीन हज़ार। तो इस तरह से आप पूरी डिटेल देख सकते हैं कि किन किन किसानों का कितना कितना जो है वो कर्जा जो है माफ़ हुआ है। आपको करना क्या है, आपको अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है। डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करने के बाद आपको ब्रांच सेलेक्ट करना है कि किस बैंक की कौन सी ब्रांच से जो है आपने कर्जा लिया। उसके बाद लिस्ट पर अधिक जानकारी पर क्लिक करके आप देख सकते हैं कि किन किन लोगों का कर्जा यहाँ पर सरकार की तरफ से माफ़ किया गया है। तो चलिए अब मैं आपको ये बता देता हूँ कि आप जो है ये कैसे चेक कर सकते हैं कि आपका कर्जा माफ़ हुआ है कि नहीं। तो पहला तो ये है कि आप लिस्ट में नाम चेक कर लें, आप अपने ज़िले का नाम और बैंक का नाम सेलेक्ट करके वहाँ पर देख सकते हैं। दूसरा, आप सीधे आधार कार्ड से भी चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप दिख रहा होगा स्वयं की किसान कर्ज माफ़ी की सूचना प्राप्त करें, तो इस पर हम क्लिक कर देते हैं। और उसके बाद आपको करना क्या है, ये जो आपका है यहाँ पर आपको अपना आधार संख्या यानी कि आधार नंबर आपको डालना है, या फिर किसान लोन वेवर एप्लीकेशन का कोड है वो डाल दीजिए। तो सिर्फ आप आधार कार्ड का नंबर यहाँ पर डालिए, वर्ष सेलेक्ट करिए कि किस वर्ष में आपने कर्जा जो है लिया है। अगर 2018 में लिया तो 2018 सेलेक्ट करें, 2019 में लिया है तो 2019 जो है वो सेलेक्ट करें। उसके बाद आप नीचे खोजे के बटन पर जो है वो क्लिक कर सकते हैं। तो राजस्थान सरकार की तरफ से ये कर्जा माफ़ किया गया है। कमेंट करके आप बताइए कि ये वीडियो आप किस शहर से, किस राज्य से देख रहे हैं, तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ताकि अगर आपके शहर में आपके राज्य की कोई भी सरकारी योजना का ऐलान होता है, कोई भी सरकार की तरफ से अगर फ़ायदे आते हैं, तो वीडियो के माध्यम से हम आपके राज्य की, आपके शहर की इन्फॉर्मेशन बता दें। तो कमेंट करके अपने शहर का नाम, ज़िले का नाम ज़रूर बताइएगा। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबा दें। Thank you so much.